ये सेन हमारे पित्रगाओं के समेत संख नदी बहती है इस नदी के उस पार आप देख पा रहे होंगे कि उधर कोलेवीरा प्रखंड दिखाए दे रहा होगा हम लोग बच्पन में इसी जगह से नदी पार होंके स्कूल पढ़ाई करने के लिए जाते थे यहां तक कि हमें नाओ का भी सहारा लेना पड़ता था आप समझ सकते हैं कि पहाड़ी एरिया में किस तरीके से नदी उफान पे रहती है लेकिन हम लोग सेमल के नाओ से नदी पार हुआ करते थे और स्कूल जाते थे आज सेत्मबर का महिना है दोहजार सत्रा का वर्स है आज मैं अपनी पुरानी यादे ताजा करने अपने गाउं से आया हूँ आप समझ सकते होंगे मेरे साथ में मेरे दोनों बच्चे हैं इसे अपने नदी पर बरसात का मौसम था लेकिन अब खतम ही हो चुका है संख नदी का जो बाड़ था जिससे आपने सुना होगा समझा पत्र के द्वारा कि भाई गुमला के आसपास पूल ही ढगया था लेकिन आज की तारिक में ऐसा पानी का स्थिति नहीं है आप देखिए मनुरंजक वीडियो जिसमें ये लोग सब अपने अपने काम पे लगे हुए हैं कुआ खोद रहे हैं अपने काम पे लगा हुआ है हरसित भी कुआ खोद रहा है मम्मी भी कुआ खोद रही है आप अगला वीडियो देखना ना भूलें देखते रहें लाइफ जार खंड पर मम्मी मेरा कुआ खोद भर रहे हैं अब आपा मेरा भर गया ना हुँआ है मनी हार रही है हुँआ हार गई में तो यह दोनो जो है दोनो भाई कुआ तयार कर लिए हैं अर्णवी मिठी डाल रहा है नदी में चपाक चपाक कर रहा है अब कर लेते हैं कर दूल कर दाल कर दो, कि एक टूल